जब भी बात हाईटेक कार की होती है तो tesla का नाम सबसे ऊपर होता है। tesla ही एक ऐसी कार है जो auto pilot, super charging, Y weapon defence mode और कीबोर्ड एसेस क्या फीचर देता है। पर फिर भी tesla कार भारत में क्यों नहीं चल सकती? क्योंकि इसकी कुछ बहुत मुख्य कारण हैं। नंबर वन, इसकी प्राइस जो कि बहुत हाई है। इंडियन मार्केट के हिसाब से इसके दाम आसमान छूते हैं, जो कि एक सामान्य मिडिल क्लास पर्सन इसे अफोर्ड ही नहीं कर सकता। हाँ, पर अब ऐसा नहीं है कि भारत में अमीर लोग नहीं रहते, इस कार को खरीद सकते हैं, पर यहाँ जैगुआर, बीएमडब्ल्यू, ऑडी को लेकर इतना क्रेज चला आ रहा है कि जो कि एक रिच सिंबल को दिखाता है। Number two, import duty. Bharat सरकार के द्वारा विदेशी कारों पर लगाए जाने वाला टैक्स भी बहुत हाई है। भारत के नियम के अनुसार चार हज़ार डॉलर की ऊपर की कीमत पर hundred percent import duty tax लगता है, जबकि चार हज़ार से कम पर साठ परसेंट। वहीं tesla की सबसे सस्ती कार भी चार हज़ार डॉलर से ऊपर की आती है, जिसकी वजह से टैक्स के बाद यह कार सत्तर से पचहत्तर लाख की हो जाती है। Number three, chargingstation. अभी इंडिया की मार्केट में इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट शेयर एक परसेंट से भी कम है। सिर्फ कुछ बड़े शहर ही हैं जो ये सुविधा उपलब्ध कराते हैं। Number four, Indian roads. Tesla car को अमेरिका की सड़कों को ध्यान में रख के बनाया गया है। वहीं भारत की सड़कें पतली और ट्रैफिक से भरी हुई होती हैं। यहाँ लोग आज भी ट्रैफिक रूल्स को उतना फॉलो नहीं करते। वहीं इसका ऑटो पायलट मोड भी सही से काम ही नहीं कर सकता, क्योंकि यहाँ पे ट्रैफिक बहुत है। जब इसके फीचर्स भारत में चल ही नहीं सकते तो उस पर भला कोई क्यों पैसे लगाएगा। वहीं आज tatamotors ही सबकी पहली पसंद बनी हुई है, क्योंकि लोग अब स्वदेशी अपनाना चाहते हैं। तो इन कारणों से tesla अभी तो भारत में आती हुई नहीं दिखती है। ऐसे ही अमेजिंग और नॉलेजफुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।